नमस्कार, आप देख रहे हैं Publicvaani, मेरा नाम है अभिषेक। हम सब भारत की स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने पर आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। इस मौके पर प्रधानमंत्री के आह्वान पर पूरा देश har ghar tiranga अभियान चला रहा है। व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक की डीपीओ पर हर तरफ सिर्फ तिरंगा नजर आ रहा है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारी आन बान शान तिरंगा आखिर भारत का राष्ट्रीय ध्वज कब और कैसे बना? भारत का राष्ट्रीय झंडा हमेशा से इस रूप में नहीं था, समय-समय पर कई बदलाव हुए, फिर बना तिरंगा। तो आज के तिरंगा का भारतीय राष्ट्रीय ध्वज बनने की एक लंबी यात्रा है। इस लंबी यात्रा के हर कदम की कहानी आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान सबका अपना अपना झंडा था, लेकिन पहली बार क्रांतिकारियों ने एक झंडे को अपना झंडा बनाया। वह एक हरे रंग का झंडा था जिसके ऊपर कमल था। आज़ाद हिंदुस्तान की पहली लड़ाई के लिए यही वो झंडा था जिसे फहराया गया था। उसके बाद सबसे पहले स्वामी विवेकानंद की शिष्या सिस्टर निवेदिता ने 1904 में भारत का झंडा बनाया, जो झंडा लाल रंग का बना था, जिसके बीच में पीले रंग से इंद्र का व्रज बना था। इस झंडे के चारों तरफ पीले रंग का 101 दीपक थे। बीच में बंगाली में वंदे मातरम लिखा हुआ था। बंगाल विभाजन के विरुद्ध पहला राष्ट्रीय ध्वज 7 अगस्त 1906 को पारसी बागान चौक, ग्रीन पार्क, कलकत्ता में फहराया गया था, जिसे अब कोलकाता कहते हैं। इस ध्वज को लाल, पीले और हरे रंग की क्षैतिज पट्टियों से बनाया गया था। इसमें ऊपर हरा, बीच में पीला और नीचे लाल रंग था। साथ ही इसमें कमल के फूल और चांद सूरज भी बने थे। इस झंडे को सचिंद्र प्रसाद बोस और सुकुमार मित्रा ने डिजाइन किया था। भारत का पहला गैर आधिकारिक ध्वज अधिक समय तक नहीं रहा और भारत को अगले ही साल नया राष्ट्र ध्वज मिल गया। दूसरा राष्ट्रीय ध्वज जर्मनी में मैडम भिकाजी कामा और उनके साथ निर्वासित किए गए कुछ क्रांतिकारियों द्वारा 1907 में फहराया गया था। विदेशी धरती पर पहली बार भारत का झंडा फहराया गया था। इसे बर्लिन कमेटी का झंडा भी कहा जाता है। इस झंडे में भी चांद, सितारे आदि मौजूद था। साथ ही इसमें तीन रंग केसरिया, हरा और पीला शामिल था। पहली बार झंडे में केसरिया रंग को शामिल किया गया था। इस ध्वज को भिकाजी कामा, विनायक दामोदर सावरकर और श्यामजी कृष्ण वर्मा ने मिलकर तैयार किया था। तीसरा झंडा 1917 में आया, जब हमारे राजनीतिक संघर्ष ने एक नया मोड़ लिया। डॉक्टर एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक ने होम रूल लीग आंदोलन के दौरान इसे फहराया। इस झंडे में 5 लाल और 4 हरी क्षैतिज पट्टियां थी। प्राचीन परंपरा को सप्तऋषि को दर्शाते हुए 7 सितारे बने हुए थे। वहीं बाईं ओर ऊपरी किनारे पर खंभे की ओर यूनियन जैक था। एक कोने में सफेद अर्धचंद्र और सितारा भी था।
चौथा ध्वज 1921 में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सत्र के दौरान आंध्र प्रदेश में आया। पिंगली वेंकैया ने कई देशों के राष्ट्रीय ध्वज के अध्ययन के बाद इसी सत्र में लाल और हरा रंग का ध्वज पेश किया था। लाल और हरा रंग जो दो प्रमुख समुदायों अर्थात हिंदू और मुस्लिम का प्रतिनिधित्व करता है। गांधी जी ने सुझाव दिया कि भारत के शेष समुदाय का प्रतिनिधित्व करने के लिए इसमें एक सफ़ेद पट्टी और राष्ट्र की प्रगति का संकेत देने के लिए एक चलता हुआ चरखा होना चाहिए। 1921 में निर्मित भारत का चौथा राष्ट्रध्वज 10 सालों तक अस्तित्व में रहा। 1931 में हिंदुस्तान को एक बार फिर नया राष्ट्रध्वज मिला। चौथे राष्ट्रध्वज की तरह ही पांचवें राष्ट्रध्वज में भी चरखा का महत्वपूर्ण स्थान रहा। हालांकि रंगों में इस बार हेर फेर हुआ। चरखा के साथ ही केसरिया, सफेद और हरे रंग का संगम रहा। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने औपचारिक रूप से इस ध्वज को अपनाया था। इस झंडे को भी पिंगली वेंकैया ने डिजाइन किया था। फिर पांचवें झंडे के रूप में आया हमारा आज का तिरंगा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में एक ध्वज समिति का गठन किया गया और उसमें यह फैसला किया गया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के झंडे को कुछ परिवर्तनों के साथ राष्ट्रध्वज के रूप में स्वीकार कर लिया जाए। ये तिरंगा हो और उसके बीच में अशोक का चक्र हो। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा ने इसे मुक्त भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूप में अपनाया। भारत का राष्ट्रीय झंडे में तीन रंगों की क्षैतिज पट्टियां हैं। सबसे ऊपर केसरिया, बीच में सफेद और नीचे हरे रंग की पट्टी है और ये तीनों समानुपात में है। झंडे की चौड़ाई का अनुपात इसकी लंबाई के साथ दो और तीन का है। सफेद पट्टी के बीच में गहरे नीले रंग का एक चक्र है। यह चक्र अशोक की राजधानी के सारनाथ के शेर के स्तंभ पर बना हुआ है। इसका व्यास लगभग सफेद पट्टी की चौड़ाई के बराबर होता है और इसमें 24 तीलियां हैं। तो ये है तिरंगा का राष्ट्रध्वज बनने की यात्रा। उम्मीद है आपको नई जानकारियां मिली होंगी। ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए Publicvaani और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।